कल क्या पढ़ा था मालूम है कल हमने पढ़ा था बच्चों exercise 1.1 यह सभी बोर्ड के बच्चों के लिए हैं याद रखना अभी question मिला लेना नहीं विश्वास होगा तो यह n-c-e-r-t है तो कल हम लोगों ने दो कुष्चन कर लिया था आज उसके आगे करेंगे कुष्चन नंबर तीसरा आप लोग चलो पढ़ो तो कुष्चन नंबर थर्ड क्या कहता बच्चों पटापट पढ़ो तो कर लिए कंसेप्ट हो गया था दो कुष्चन हो गया था कि तीसरा कह रहा कि तीन बटा चार वचा थीन बटा पांच वचार वचार वचांच के बीच में पांच पर्मिय संख्या निकालना है पहला चैप्टर है मिस्टर वनीशा जी पहला चैप्टर है क्विस्टन नमबर तीसरा कह रहा कि तीन बटा पाँच और चार बटा पाँच के बीच छे पर मिय संख्या निकालना है क्या करना है छे पर मिय संख्या निकालना है तो बच्चों कलास को सेयर कर तो बाबू ऐसे मज़ा नहीं आ रही यार हां आप लोग क्लास को सेयर करके आओ फटा फट बच्चे जुड़ने चाहिए ना ऐसे थोड़ी मज़ा आती है बताओ कुछ यह भी कर बड़वारा मुझे लग रहा है स्मूथली नहीं चल रहा है क्या नहीं चलेगा तो बता देना कि नहीं चल रहा है अच्छे से हां ठीक एटेंशन मत लेना बिल्कूल आप थोड़ा सा मैं इसका फ्पीस कम कर सकता हूं क्या आप लोग कर लोगे क्या इ विफ्ऐन कि लिए यह कुछ कौम नहीं हो भ़या थैक कर लोगे नसभी कि आप समझो में 5 पर्विये संक्छी पर्विये संक्छी निइकालना या 5 निकालना ठीक करते से पहले क्या करेंगे हम यो करेंगे अभी देखो आप लोगों के वादे के मुताबिक 100 बच्चे नहीं हुए, 100 बच्चे नहीं हुए, मजा नहीं आ रहा है, ठीक है, भाई, सेयर करो, फटा-फट 100 बच्चे हो जानी, तो हम कैसे पढ़ाएंगे, फिर ऐसे पढ़ाएंगे, नहीं हम जान लो, तब तक मैं एक कोईश्चन करव ठीक है, रितिक चौधरी, विर्जेस, यादो, प्रांजल, आपके कितने वाटसप में गुरूप है, सब में बेज दो, अपनी वाटसप के स्टेटस में लगा दो, कि कलाफ 9 का मैद पढ़िए, लाइब देखिए, फ्री देखिए, यहीं तो करने ना, आपको, कर दो फटा भग, थोड़ा सा बच्चे है, कुछ बच्चे हैं, जो नहीं लाइक कर रहे हैं अभी, नहीं सेर किये, वो भी करतें, बस हो जाएंगे, चलो, कुसाल सिंग, स्युधनी गुपता, अंजली कुमारी, नीतेस, रितेस यादो, दिवाकर, हम सब को जानते हैं, लेकिन तुम प पूरा कर दो, बस चलो, कुलबिंदर कौर, जी, गुड़ इबनिंग, पूनम कुमारी, गुड़ इबनिंग, रोहित, प्रण्जल, अभी बच्चे फटा-फट सेयर करके आओ, पचीस बच्चे अभी बच्चे है, हंड्रेट के पार करोगे, तभी कलाश चलेगी, बई, सो बच्चे तो आने चाहिए, कम से कम ना, संगीता, कमेंट आ रहा है, चलो, ठीके, ट्राई करते रहो, अच्छी बात है, ट्राई करते रहो, सभी ट्राई करते रहो, पेरी गुड, रिशू सुकला, बिर्जेस यादो, सभी सेयर करके आओ, तुरंद फटा-फट, हंड्रेट पार करो भई, हंड्रेट बच्चे जैसे हो जाए, तुरंद हम कुश्चन करवाएं, कल दो करवा दिये थे, कंसेप्ट पढ़ा दिये थे, आज आपका तीफरा कुश्चन होगा, एक्सरसाइज 1.2 पूरा हो जाएगा, और 1.1 भी ये पूरा हो जाएगा, इसमें सिर्फ दो ही कुश्चन है, कुछ बच्चे सेयर करने गए हैं अभी, ठीक है, जो बच्चे सेयर करने गए हैं, ये मत सोचना कि वो भाग गए हैं, आजए खुशाल सिंह मेहरा, तुम्हें बला कर करने क्या बच्चा? ज्याद दात निकल रहा तुमारा, एह ज्याद दात न नकलो केवल मतलब का काम करो बस, तुमको लिखना दव्याता आप नहीं है, अाइस टा रड करो को लिख रहे हो, इस तेड करो, इस स्टेड मतलब का होता जानते हो कि दीख लो लिखना पढ़ना सीख लो मनोज यादो जी ठीक है मनिशा देभी लहाबाद यूपी में पर्याग राज में कि पुहुरानी भूले नहीं है पहिचान रहे हैं सबको पहिचान रहे हम तो भाई अभी हुए नहीं 100 करो आगे बढ़ा जा जल्दी से आप लोग टाइम वेष्ट करो हाँ चलो तब तक एक कुष्चन बताते हैं आप लोग जल्दी से जो नहीं सेयर की हैं फटापट सेयर कर दो सेशन को लाइक कर दो बस इतना ही तो करना है हमारे प्यारे बच्चे हमारी बात सब मानते हैं सभी तो देखो तीन लाख बच्चे जुड़े हैं बहुत ही मानते हैं हमारी बात चलो आप लोग करो फटापट देखो समझो, तो नमस्कार साथियों, मैं राजकुमार आप सभी का PBR स्टेडी में बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ, बहुत से बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आपकी कलास सुरू हो चुकी है, कुछ बच्चों के हम नाम बोलेंगे इसमें जिनके कमेंट आ र तो आपकी कलास हम सुरू कर रहे हैं, आप सभी कलास को लाइक और सेयर जरूर करना और नए बच्चे चनल को सब्सक्राइब करेंगे, तो प्रिये इस्टूडेंट से कल हम 1.1 एक्सरसाइज का दो कुष्चन कर लिये थे, और तीसरा कुष्चन आज हमें करना है, ठीक है, अब समझो, तीसरा कुष्चन है कि 3 upon 5 and 4 upon 5 के बीच में 5 परिये संख्या निकालना है, तो बच्चों सबसे पहले हमें परिये संख्या जो भी दी गई है, मतलब जिनके बीच में निकालना है, उनको लिखना होता है, जैसे मैंने इसको लिख लिया, उसके नीचे द बराबर हैं, देखो हम हर बार कमेंट नहीं पढ़ेंगे, नाम नहीं बोलेंगे, याद रखना, कुछ बच्चे कहेंगे तो लाइब है यह नहीं, अरे गदो, लाइब है तो क्या मैं तुम्हारा नाम ही पुकारू पढ़ाऊ नहीं, चलो, तो कलास पर ध्यान दो बेतर रह हमें कि सीधी सीधी कोई संख्या होगी नहीं, तो हमें जितनी भी परमिय संख्या निकालनी है, देखो हमें पांच निकालनी है न, आप जड़ा एक मिनिट के लिए सोचो, अगर इसमें हम दो से गुड़ा कर दें तो यह छे बन जाएगा, और इसमें दो से गुड़ा कर द करूंगों हम लोग क्या करते हैं ऐसे ट्राइव करते हैं मतलब जिसे पहले दो से गुड़ा करने को तीन से चार दर से नहीं तो लाज्ट में अगर बहुत जल्दी है तो सबसे आसान तरीका यह लिदży या निकालनी है बच्चो उससे एक अधिक से गुड़ा करते है उपर नीचे पांच निकालना है तो छे से करोगे आठ निकालना है तो नौ से करोगे चार निकालना है तो पांच से करोगे एक बढ़ा करेंगे तो उपर नीचे इसमें क्या करेंगे बच्चो छे से गुड़ा करे में पांच पर मिए संख्यानि कालनी है तो बच्चो मुझे यह बताओ कि 18 और चव्वी सक्वेश के बीच में पांच संख्याा ओजाएगी या नहीं इस तभी बच्चे बोलो हा या नहीं हो जा funds olduğunu है नो प्राव्लम देखो समझो आगे समझो अब हम लिखेंगे आगे नीचे इसके दिख रहा है यहां लिख लो आप यहां लिखेंगे आप लोग नीचे लिख लेना आताहा 18 बटा 30 वा 24 बटा 30 के बीच के बीच पांच पर्मिये संख्याएं पांच पर्मिये संख्याएं निम्न हैं ऐसे लिख लो लिखने का अपना अपना तरीका है या फिर पांच पर्मिये संख्याएं लिख से डैस कर दो कुछ भी न लगाओ उसके नीचे आजाओ फटा-फटाफट समझ रहे हूं ना देखो तो अब देखो समझो हमें किस के किस क कि यह दर साइड में और यह सबहें गाने HOLA की आता चाहारा के बाद किा होता बच्छों 19 होता हैं तो देर यह को जाएगा 19 बटा 30 यह हो जाएगा इकीस बटा 30 यहeras समझ में रोहित शिूरती, साहनी, फुश्पक्तिवारी, सबको समझ में आगा है, देखो बच्चों कभी-कभी इस सवाल के उत्वर नहीं मिलते हैं आपकी किताब से, पता ऐसा क्यूं नहीं मिलते हैं, देखो, किनी भी दो पर्मिय संख्याओं के बीच में अनंत पर्मिय संख्याएं होती हैं कितनी होती हैं अनंत पर्मिय संख्याएं होती हैं अगर हम आपसे पूछें मोटा मोटा कि जैसे मानलो कि पांच और बारा के बीच में हम आपसे दो संख्या पूछें तो भाईया पांच और बारा के बीच बिच में तो दो से अधिक संख्याए हैं, मानलो कोई बता दिया कि गुरुजी 5 और 12 के बीच में 8 और 9 होगा, तो उसका भी सही है, अगर कोई बता दिया 6 और 7 होगा, तो उसका भी सही है, इसका मतलब सबका सही है, तो अब आप तुम किताब से इसी तरह मिलाओगे, तो इन प्रमिय संख्या थो इनके बीच में अनंत होती है या फिर काम और कर सकते हो इनको अभी सरल कर सकते हो इनको अभी आप काटोगे दूइबटातीन आ सिंप्लिफाई करो थोड़ा और चेंज हो जाएंगे तो इस तरह से आपका उत्तर इसी वज़ा से किताब से नहीं मिलता है समझ रहे हो ना लेकिन आपको क्या करना है केवल और केवल तरीका लगाना बच्चों बस ठीक है जहां आप तरीका लगाए तहां आपका हो जाएगा तो यह कुश्चन आप लिख लो मैं इसको मिटाऊंगा उसके बाद आगले कुश्चन की तरफ हम लोग आगे बढ़ेंगे ठीक है बच्चों भाई कितना कुश्चन था इसमें तीन था चौथा भी बताना है न एक ठी चलो चौथे में आजाओ चौथे में आजाओ बच्चों किताब लिया हो कि नहीं सभी पहले यह बताओ चौथा परस्न पढ़ो अभी बच्चे क्लास नाइन्थ एंसी एर्टी मैथमेटिक्स का इकसर साइज 1.1 का कुश्चन नंबर 4 रीड करें जल्दी से चलो रीडिंग लगाओ कुश्चन फटा है अगर कोई समस्या है तो बता दो नहीं चल रहा है तो बता दो कोई अन्य बिमारी हो रही है तो बता दो हम उसे दूर करेंगे लेकिन अगर 10-5 मिनट देखोगे तो कच्छा नौ में पहुंचे हो समझ में नाएगा यह कच्छा नौ की गड़ी था है समझ में नहीं आती असानी से जलो मैं कुश्चन पढ़ता हूं कि देशी में उजी कड़ा भाई नाम अपना अच्छा रख लो बाबू बोलने में मुझे ना सारम लगेगी हाँ कि देखो कुश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है स्टूडेंट से फोर नंबर ध्यान दो आप लोग कह रहा कि नीचे दिये गए कथन सत्य है या आसत्य है कारण सहित अपने उत्तर दीजिए पहला पूछ रहा है कि आप परतेक प्रकृतिक संख्या एक पूर्ण संख्या होती है सभी बच्चे बोलो जल्दी से कल में इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में पढ़ाया था जल्दी बताओ नहीं पटक पटक के मारेंगे चलो बताओ पहला बताओ क्या सभी प्रकृतिक संख्या क्या सभी जो नेचुरल नंबर होती है वो whole नंबर हो सकती है बोलो, हाँ या नहीं जल्दी जबाब दो, सभी हाँ या नहीं में जबाब दो, सभी जबाब दो हाँ या नहीं में, क्या सभी प्रकृत संख्या, पूर्ण संख्या हो सकती, बताओ, बताओ, चलो बताओ, अंजली कुमारी, प्रांजल बर्मा, मनोच, सीवा पांडे, देखो बच्चों, सभी जो प्रकृतिक संख्याएं हैं, वो पुर्ण संख्याएं हो सकती है न, हाँ बिल्कुल हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है, भैया हो, जैसे अगर मैं कहूं, कि ये बोतल है, इसमें पानी है, तो मैं अगर तुमसे पूछूं, कि क्या संपूर्ण पानी बोतल के अंदर है, या कुछ पानी बहरे भी लटका इधर उधर, देखो, है न, तो पानी जितना भी इस बोटल में है, सब इसके अंदर में ही है न, बाहर तो नहीं लटक रहा है न, नहीं तो यहां कुल लटका होती बच्चों, वो सभी प्रकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या हो सकती है, ऐसा क्यों, देखो समझो, दूसरा एक्जांपल में अभी है, इसको रियल में बता रहा हूं, अगर मैं तुमसे पूछूं कि क्या पूरा बोतल पानी के अंदर है, बता है, क्या ये पूरा बोत के अंदर है, तो उसी तरह से बच्चों जो आपका प्रकृतिक संख्या होती है, वो सारी प्रकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या होती है, लेकिन सारी पूर्ण संख्या, प्रकृतिक संख्या नहीं होती है, देखो कैसे समझो, यहाँ पे समझो, जो नेचूरल नंबर है आ जादा पर दादा फस्ते चार कदम आउर आगए यह जीरों से शुरू हो जाते हैं एक से सभी नेचुरल नंबर हो सकती है एक एक चीज समस्जते चलो तब ये जाएगी को नेस समझो घो तो कुछ मजा नहीं आएगी यह से यह समझ में कुछ नहीं आएगा तो ने पच्छा पढ़ाई कर लो के कमेंट बढ़ बार ना करो नहीं तो बॉलाग कर देंगे कि हमारे कितने नंबर आये थे पूछ रहीं मुझे तो कुछ नहीं पता आये भी थे कि नहीं आया को थे कितना नंबर पाते थे सब बताएंगे संडे को रात 9 बज़े लाइव आना बात चीत करेंगे चलो अभी पढ़ लो अभी नहीं अगला कुश्चन कहे रहा है सिकेंड वाला पढ़ो परतेक पुडांक एक पूड संख्या होती है बोलो परतेक पूडांक एक पूड संख्या होती है अभी बच्चे बोलो यास या नो क्या परतेक इंटीजर नमबर जो होता है वो एक पूड नमबर हो सकता है बताओ दूसरा नमबर पच्च है इसमें कदेखो पचलो देखो परतेक पूडांक परतेक पूडांक पूड संख्या हो सकती मैं फालतु काहे लिखूं तुम समझतो रहे ही हो क्वेश्चन कहरा बच्चों कि क्या परतेक वुडांक मिन्स एबरी इंटीजर जो होता है वो होल नंबर हो सकता है यस या नो यस या नो तेज सिंग हरेंद्रिया दोब्रिजेस नजराना नहीं देने को बोल रहा हूं नजर है भाई मुझे कम पढ़ना आता इंगलिस में मैत में नाम होता तो मैं जान जाता चलो देखो नहीं परतेक इंटीजर पूड संख्या नहीं हो सकती है कभी नहीं हो सकती है दद्दू कैसे मालूम है यह नेचुरल नंबर तो इनके काका जो थे नेचुरल नंबर के होल जाते हो ना यह गड़े-mुर्दे हों खाडते हैं देखो समझों यहां पर दोनों का मतलब समझ लो तुम अब पूडांक मतलब इंटीजर होता है मैं इसको अब इंगलिस में लिख रहा हूं इंटीजर मतलब पूडांक तो प्यारे बच्चों जो पूडांक होता है वो मा सनंद तक जाता है मतलब हमें ये नहीं पता है कि पुडांक की सुरुवात कहां से होती है ये मालूम ही नहीं है लेकिन ये दद्दू है जो पूर्ण संख्या जो हर जगा टांग अड़ाए रहते हैं इनकी सुरुवात तो सुनना से होती है बच्चा कहां से होती है सुनना से होती है यानि कि पूर संख्याएं माइनस में नहीं होती है समझ में है ना पूर संख्याएं माइनस नहीं होती है तो हम कहसे कह सकते हैं कि परतेक इंटीजर जो है वो पूड़ संख्या होगी इंटीजर में तो माइनस वाली संख्याएं भी आती है लेकिन पूड़ संख्या में माइनस की संख्याएं नहीं आती है इतले इसे लिकेंगे पे सभी बच्चे ईक-एक बच्चा लाइक करें घकार। अब देख रहाँ नहीं करना हां है गुरू से कपड़ मित्र सेनयों कि नहीं पड़त नुकसान दायक होता है तब तक मैं इसको थोड़ा पोच पाच देता हूं तब तक तुम लोग लाइक करके बताऊ चलो अभी सब नहीं कर रहे हैं मैं देख रहा हूं जूट नहीं बोलना बच्चा अज तब देख रहा हूं कितने लोग नहीं लाइक करें इंचेभी देखो यहां पर उठ्ड़ा भेजने को नहीं बोल रहा हूं कदो वह क्लायस जाके भाला करने को बोल रहा हूं यह तो अच्छा नो दस वालों बच्चों को बहुत मारते दें लेकिन हर दम नहीं मारते थे जब टेस्ट होता था वो लोग नहीं पढ़ते थे तर मारते के बाद पिर मैंने बंद कर दिया हमने के यह पढ़ेंगे नहीं जाने तो फिर योगी जी आ गए योगी जी कहा है पड़ाओ ड़ाओ नहीं मैं वैसे पास कर दूंगा पेपर ही नहीं होगा चलो देखो यहां पर समझो परतेक पर्मिय संख्या एक पूर्ण संख्या है बताओ परतेक पर्मिय संख्या एक पूर्ण संख्या है परतेक पर्मिय संख्या कह रहा है एक पूर्ण संख्या है बोलो हां या नहीं हां या नहीं बोलो रितिक कुमर, हरेंद्र, दिवाकर, देखो भाई सभी बच्चे लाइक नहीं करे हो, लाइक करना है, तुम सब कुछ जानते हो, बहुत बड़े कीड़े हो, तुम गेम खेलते हो, पता नहीं क्या क्या करते हो मुबाइल में, ऐसा नहीं कि तुम नहीं जानते हो, लाइक करना, फिर फिर ऊंगे ना कि हो परतेरिक पर्मिय संख्या एक फूर संख्या है देखो परमिय depends हम पहली नंबर तो जनकारी होना चाहिए कर फिर ऊबब नहीं क्योंकि यह सब अलग-अलग बिरादरी के हैं अलग-अलग समुदाय के हैं मतलब समझो जो पूर संख्या होती है प्यारे बच्चों होल नंबर यह सिर्फ जीरो से सुरू हो करके 123 कवन्नी गिरी किवल पलस में होता है मतलब only positive होता बस ताकि कुछ नहीं होता है लेकिन जो आपका दूसरा है रेफनल नंबर जिसे पर्मिय संख्या बोलते हैं यह सही, गलत, सुद, असुद सब पर्मिय संख्या होती माइनस में कौनों दिया गया यह भी क्या है रेफनल नंबर लेकिन ये पूर संख्या थोड़ी है ना दद्दू ये पूर संख्या नहीं है अब तुम दसामलो में लिख दो जीरो दसामलो पांच ये भी क्या है ये रिखनल नंबर है लेकिन पूर संख्या नहीं है ये पुडांक है पुडांक नहीं है समझ गए ना परिया पाल जी गुड इबनिंग बहुत जल्दी आ रही हो तुम कलास की छुट्टी करवाने आयो मुझे लग रहा है भाई देखो जादा से जादा बच्चों को लाओ अपने साथियों को सभी साथियों को ले करके आओ पटाफट सभी बच्चे कलास को लाइक और सेयर करें ठीक है समझ रहे हो ना अपने सभी साथियों को तुम ले के आओ कलास में ऐसे मज़ा नहीं आती कि दो लोग चार लोग आके पढ़ोगे आई से हम पढ़ाएंगे भी नहीं यह भी जान लो तुम चलो इंग्लिज में बोलो इंग्लिज में लिक लो बेटा नो एवरी रेफनल में बार विल नारट हओल नमबर, पैर इंग्लिज सही है बतल तुम समझ गए मैं जो कहना चाहता हूं बस भुझे इंग्लिज में नहीं बोलना है क्योंकि यह ले करके तो बच्चों बोलो तरी 1.1 खतम अरे इंड नहीं हुई नहीं लायक अभी 1.2 चलेगा अब डालो एकसर साइज 1.2 कि रहने देख कल पढ़ाएं 1.2 पढ़ाएं या कल पढ़ाएं क्या कह रहे हो बोलो यस देखिए बच्चों अगर इमांदारी से पढ़ोगे भाई हमारी बात आप मानोगे तो हम आपकी बात मानेंगे और हाँ अभी साइन्स का भी लाइप चलाने वाले हैं बड़ा धमदार कलाश चलेगी साइन्स की एक चड़े मतलब खेद भी होगा आसपास तो साइंस में बहुत कुछ होता है वो सारा एक्सपेरिमेंट तुम घर पे कर सकते हो कि साइंस जल्दी ही पढ़ाएंगे टेंसन मतलो चलो आज ही पढ़ा दें एंसी आर्टी है बच्चा स्रीकांत एंसी ए आर्टी कुहुरानी चलो ठीक है ठीक है ठीक है अरे तुम लोग इतने प्यारे प्यारे हो हम पढ़ाएं ऐसा हो कैसे सब्ता है चलो देखो पहला कुंस्चन जो किताब नहीं लिए ना बच्चा निकल लो तुम नानी के घर चले जाओ किताब लेके तो आना चलो किताब लेके आया करो खाली हाथ यहां बतासा नहीं बटने वाला एक खाओगे अभी हाली हाथ नहीं करो किताब कहां पी लिए रहोगे तो कुछ समझ में आयेगा है कि चलो वन पॉइंट टू खोलो एक सबसाइज ऑन पॉइंट टू कच्छनों की एनसी ए रटी घड़ी था यह बच्चा क्या है एनसी ए रटी है यह साइंस की कलास हमारी कोशिस है 15 जुलाई से सुरू हो जाएगी साइंस की दमदार कलास होगी कलास के बारे में सूचना देंगे सामको साथ वजे वाली कला कर दिख रहा है ना चलो बलर कर रहा होगा तो बताना देदेंगे तो चार्थी पहला कुश्चन कह रहा है नीचे दिये गए कथन सत्य हैं या आसत्य हैं कारण के साथ अपने उत्तर दीजिए इसमें भी सत्य असत्य करने को बोल रहा है कारण बताओ अगर सत्य है तो कारण बताओ क्यूं सत्य है ऐसे नहीं काम चलेगा कि तुम जैस्री राम करके बोल दिये सत्य कारण लिखना पड़ेगा, कारण बताओ, क्यूं, असत्य है तो क्यूं, देखो समझो, हाँ साइन्स पढ़ाएंगे, साइन्स पढ़ाएंगे, सबर रखो, धैरे रखो, पहला कहरा कि परतेक अपरमिय संख्या, एक वास्तविक संख्या होती है, बताओ, क्या परतेक अपरमिय संख्या, वास्तविक संख्या होती है, बताओ, यास या नौ, क्या परतेक, कौन से है बई, अपरमिय संख्या, ये वास्तविक संख्या होती है, एक वास्तविक संख्या होती है, देखो, बहुत से बत्चे कोसिष करेंगे, बच्छों देखो, जो मैंने इंट्रोडक्शन वाला पार्ट पढ़ाया था बाबू अगर उसको पढ़े होगे न तो आपको सब समझ में आएगा बेहतरीन मजा भी आएगी लेकिन आपने उसे पढ़ा नहीं मुसिकल की बात यह है अब इसे एक सिंग्जी बहुत बहुत धन्यवाद इतना मीठा कमेंट करने के लिए पानी पी लेते हैं आपका कमेंट बहुत ही बहुत ही मीठा था मतलब चलो देखो इधर समझो यस इसका आंसर है यस परतेक अपर्मिय संख्या जो है वो वास्तविक संख्या होती है वो real number होती है क्योंकि ये चीज रटलो बच्चा तुम याद कर लो जो वास्तविक संख्या होती है जिसे इंगलीज में बेटा real number बोलते है real number ये होता है बराबर पर्मिय धन अपर्मिय अपर्मिय संख्या ये चीज तो तुम पढ़ लो यानि जो real number है संख्या में दोनों होते हैं समझ रहे हो ना जैसे एक family बनती है ममी पापा को मिला के समझ गया ना वो ऐसे होता है हुँ चलो आज ही पढ़ाएं ठीक है पढ़ात हो रहे है बच्चा जितने भी हमारे नए प्यारे प्यारे साथ ही आये हैं वो इस channel को subscribe जरूर करें PBR study लहबाद को subscribe जरूर करें और हाँ PBR study को Instagram पे जरूर फालो कर ले ना क्योंकि Instagram पे भी आपके वीडियो जाते हैं लाइब होगा Instagram पे भी नाम PBR study ही है वही नाम है वही नाम है जो हर जगा है एक ही नाम है भाईया PBR study यह तीन नाम से मिलके बना है पताओंगा कभी चलो अगला पढ़ो टाइम नहीं अगला कह रहा है कि संख्या रेखा का परतेक बिंदू अंडर रूट यम के रूप का होता है जहां यम एक प्रकृतिक संख्या है पताओ जबाब दो पाई एक अपर्मिय संख्या है बच्चा क्या है पाई एक अपर्मिय संख्या है अगर वो सिर्फ पाई दिया है तो अगर उसका वैलू दिया है इसकी कहारी बड़ी लंबी है मैं तुम्हें सब नहीं बता पाऊंगा यहां पे पहले कलास पढ़ लो तब टीटियल में बताना पड़ेगा छोटा ग्यान खतरनाक होता है थोड़ा सा अगला बताओ यस या नो अगला यस या नो संख्या रेखा का परतेक बिंदू अंडरूट यम के रूप का होता है हमें तो नहीं लगता कि होता है कह रहा कि संख्या रेखा का प्रतेक बिंदू अंडरूट यम के रूप का होता है यहां यम बराबर प्राकिर्थिक संख्या पता यह सही है कि गलत है जो बच्चे किताब लिये हैं कच्छा 9 की NCRT गडित खोल ले परस्नावली 1.2 यानि अभ्यास 1.2 कुश्चन नंबर पाहिला का यह दूसरा पार्ट है तो बच्चों इसका उत्तर होगा नहीं इसका उत्तर होगा नहीं क्योंकि जो संख्या रेखा होती है भाईया बाबू उस पे तो सारे पुड़ांक आते हैं बीच में 0 होता है सुनना होता है इधर सुनना किधर माइनस 1 माइनस 2 माइनस 3 इस पे सब होता है न लेकिन कह रहा का यह तात्य पर है बच्चा का कि सभी प्रकृतिक संख्या का अगर हम वर्गमूल निकालेंगे तो संख्या रेखा पला के ठूस देंगे ऐसा कभो नहीं होगा क्योंकि जो माइनस वाली संख्याएं है उनका तो वर्गमूल निकालके तो माइनस में नहीं लापाओगे ना आएगा ही नहीं वर्गमूल किसी संख्या का माइनस होता है कभी बताओ किसी माइनस वाली संख्या का भी अगर हम और गमूल करेंगी तो हमेशा पलस हो जाता है इस पर तो माइनस वाली संख्या भी होती है परतेख वास्तविक संख्या आपरमिय होती है मासारदे, कोचिंग, बहुत अच्छे गुरुजी, चलिए समझिए, पर तेक वास्तिविक संख्या अपरमिय होती है, पताइए, एवरी रियल नंबर, एज एरेफनल नंबर, बोलो हाँ या नहीं, हाँ या नहीं, परसा यादो, कलास तो चल रही है, चैनल सब्सक्राइब कर लो, साम को साथ बज़े चलती है, हर दिन साम को साथ बज़े चलती है, सिर्फ सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री है, अब नहीं सब्सक्राइब करोगे, तो फिर आप जानो आपका काम, तीसरा पार्ट देखो बच्चों के रहा कि परतेक वास्तविक संख्या परतेक वास्तविक संख्या जो एबरी वास्तविक मिंस रीयल नंबर होता है कह रहा कि वो और रेफणल होगा इन कौन से गरा आ गई भाई अभी आना था अचाल निकल ले भाई तो तो फरतेक वास्टिपी संख्या जो है वह एरेफणल होगा कि ऐसा दो नहीं ऑबच्चा आयसा तो नहीं ऑट है है बी मममी पापा से बच्चे तो पईदा हो जाते हैं लेकिन बच्चों से मममी पापा थोड़ी पहिदा होंगे जैसे बहुत सारे एक जामपल आप समझ सकते हो थोटा सा हम दही भी बना सकते हैं लेकिन इन सारे सामगरियों को मिला करके हम दूद नहीं बना सकते हैं कि बना लेंगे बता हो तो उसी तरह से जो वास्तविक संख्या है यह कह रहा है कि जितनी भी वास्तविक संख्या है वो सभी अपर्मिये होती है करते एक वास्तविक संख्या पर्मिये थोड़ी है यह तो पर्मिये है लेकिन अपर्मिये नहीं हो सकती है क्योंकि वास्तिफिक संख्या में पर्मिय भी आती है उनका तो हिस्से कट कर दिये जैसे मालों किसी माबाप के दो बच्चे हैं उनकी संपत्ति उनकी जैदाद है मालों उनके पचीज भीगा खेद है तो साड़े बारा बारा बीगा दोनों का हुआ ना ऐसा नहीं हो ज्याद दूसरा नंबर बहुत आसान है बच्चों अच्छा एक बात पहले मुझे बताओ इमानदारी से जूट नहीं बोलना जूट बोले कववा काटे इसमें से कौन-कौन किताब नहीं लिया है कि बताओ वहीं वलरकाय कर रहा है पचास जो किया प्यासूसी से लग रहा है इकड़ बढ़वा रहा है बताओ कौन-कौन इसमें किताब नहीं लिया है कि मांदारी से बताना जूट नहीं बोलना जूट बोले ना देखो ये कपड़ा काला काला भिगोए है मुहिब मारें पठाग पूरानी किताब नहीं लि किताब लेके बैठोगे तब समझ में आएगा बीना किताब कि आओगे तो यहां पर रामायर नहीं हो रही कि हम दिखाएंगे तुमको और तुम देखो गया राम से किताब लेके आओ किताब ले रहो ने तुम्हारे पास जो भी है वही लिए रहो संख्या पद्दति खोल लो पहला चैप्टर वही सब मिलेगा तब वही है क्योई भी किताब ले लो कोई भी प्रकासन हम भी जब कच्छा नोदस में थे तो हम भी दिमाग लगाते थे रहे गुरुजी तो मनो में दो किते हैं कि दी ऐसे दिया है खाइएह से रहता है तो चलो ठीक है जो नहीं लिए ले ले आगला दूसरा कुश्चन बच्चों देखो क्या कह रहा है वह यह दूसरा question क्या कह रहा है बावू समझो कह रहा है कि क्या सभी धनात्मक पुडांकों के वर्गमूल अपर्मिय होते हैं क्या सभी धनात्मक पुडांकों के वर्गमूल अपर्मिय होते हैं यदि नहीं तो ऐसी संख्या के वर्गमूल का उदारान दीजिए जो पर्मिय संख्या है इनका कहने का ये मतलब है कि जितने भी धनातमक पुड़ांख है उनके वर्गमूल अपर्मिय होते है अब एक गधा कहां से आया तू ऐसा बोलने के लिए ये गलत है नहीं अपर्मिय होते हैं नहीं इसका उत्तर लिको नहीं धनातमक पुड़ांख बहुत सारे हैं उनका वर् सोला क्या धनातमक पुडांक है इसका जो वर्गमूल है चार है यह पर्मिय थोड़ी है यह पर्मिय संख्या है ऐसा ऐसा चट्टा इसमें बसे हैं ऐसा ऐसा कुईश्चन लिख देते हैं देखो यह सभी है यह सभी ले लो यह सभी धनातमक पुडांक है लेकिन जो वर्गमूल है वह अपर्मिय नहीं है इसलिए इनका उत्तर मैंने गलत सिद्ध कर दिया कि सभी धनातमक पुडांकों के वर्गमूल अपर्मिय नहीं होते लल्लू गलत लिखे हो तुम चलो